नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में अपने बात करने वाले हैं एम्स के द्वारा निकली हुई स्टाफ नर्स एएनएम और लैब टेक्नीशियन की वैकेंसी के बारे में। तो वीडियो को स्टार्ट से एंड तक ज़रूर देखें ताकि कोई भी डिटेल आपसे मिस ना हो। वीडियो में दी गई जानकारी कैसी लगी कमेंट कर ज़रूर बताएं। तो ये देख सकते हैं अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान ऋषिकेश के द्वारा ये जारी हुई है। ये अठारह पाँच दो हज़ार तेईस को Notification जारी हो गया था। और इसमें अगर बात करें तो एम्स के अंदर ही वैकेंसी है, लेकिन ये यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट बेस की वैकेंसी है और इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो पाँच जून दो हज़ार तेईस रहने वाली है। इसका जो इंटरव्यू होगा वो होगा बारह जून दो हज़ार तेईस को। वेन्यू रहेगा इंटरव्यू का department of community and family medicine. और इसके अतिरिक्त अगर फॉर्म की बात करते हैं तो आपके जो फॉर्म है और जितने भी रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी एक सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी आपको पाँच जून दो हज़ार तेईस को ये मेल आईडी दे रखी, इस मेल आईडी पर सेंड करना है, यानी एप्लीकेशन आपको मेल आईडी पर सेंड करना है। उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। पोस्टों की बात करते तो मेडिकल ऑफिसर की यहाँ पर दो पोस्टें हैं। साठ हज़ार रुपये पर मंथ पेमेंट आपको मिलेगा। एम बी बी एस डिग्री होनी चाहिए। डिजायरेबल की बात करें तो दो ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए पी एच सी या सी एच सी के अंदर, या फिर वेलनेस सेंटर के अंदर या यू पी एच सी के अंदर। स्टाफ नर्स की बात करें तो टोटल चार पोस्ट हैं। इसके लिए डिग्री यानी बी एस सी नर्सिंग या फिर आपने जी एन एम कर रखी है कोई भी इंस्टीट्यूट या बोर्ड के द्वारा जो इंडियन नर्सिंग काउंसिल के द्वारा रिकॉग्नाइज हो। इसके अतिरिक्त यदि आपका इंडियन नर्सिंग काउंसिल या फिर स्टेट नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। पंद्रह हज़ार रुपये आपको पर मंथ पेमेंट यहाँ पर मिलने वाली है। यहाँ पर ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स है वो अप्लाई कर सकते हैं। एएनएम की बात करें टोटल आठ पोस्टें हैं और इसके लिए यदि आपने एएनएम का कोर्स कर रखा है और आप कोई भी स्टेट या नर्सिंग काउंसिल के अंदर रजिस्टर्ड हैं नर्स के रूप में तो आप अप्लाई कर सकते हैं। बारह हज़ार रुपये पर मंथ आपको पेमेंट मिलने वाली है। लैब टेक्नीशियन की अगर बात करें तो दो पोस्ट है। इसके लिए डिप्लोमा होना चाहिए लैब टेक्नोलॉजी के अंदर और साथ में कोई भी स्टेट या इंडियन नर्सिंग काउंसिल की इंडियन पैरामेडिकल जो काउंसिल है उसके अंदर आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। बारह हज़ार रुपये पर मंथ आपको पेमेंट यहाँ पर मिलने वाली है। अटेंडेंट की बात करें तो टोटल चार पोस्ट है। इसके लिए आठवीं पास है, इसके इक्विवेलेंट है तो अप्लाई कर सकते हैं। छप्पन सौ रुपये आपको पर मंथ पेमेंट यहाँ पर मिलेगी। आगे बात करें तो रिक्वायरमेंट का जो मेथड है वो रिटन एग्जाम या इंटरव्यू दोनों के आधार पर भी हो सकता है, लेकिन फिलहाल इंटरव्यू का यहाँ पर दे रखा है और पाँच दिन के अंदर अंदर आपका जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा। और इसके अतिरिक्त अगर बात करें तो ये पोस्ट कॉन्ट्रैक्ट बेसिस है और इसके बाद ये बढ़ाए भी जा सकती है कॉन्ट्रैक्ट पीरियड, लेकिन फिलहाल अभी दे नहीं रखा कि कितना कॉन्ट्रैक्ट पीरियड इन्होंने दिया है, कितने टाइम के लिए भर्ती है।
और ये देख सकते हैं इसकी ऑफिशियल मेल आईडी, इस मेल आईडी पर आपको फॉर्म सेंड करना है और इसकी ऑफिशियल साइट से इसका फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं, उसको पूर्ण रूप से फिलअप करना है और आपके जितने भी डॉक्यूमेंट हैं उनकी सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी लगाकर एक पीडीएफ बनाकर आपको इस मेल आईडी पर सेंड कर देना है। हाँ, पेमेंट थोड़ी कम मिल रही है, लेकिन यहाँ पर जो आगे कोई भी गवर्नमेंट भर्ती आती है उसके अंदर कोई भी गवर्नमेंट संस्था हो, एनजीओ हो, उसके अंदर काम करने का आपको अनुभव मिलता है, यानी अनुभव के आपके मार्क्स मिलते हैं। तो इस प्रकार की एम्स या एनजीओ के द्वारा कोई भी जो भर्ती आती है उसमें आप ज़रूर अप्लाई कीजिएगा, चाहे पेमेंट आपको कम मिले, लेकिन आपको बोनस मार्क्स ज़्यादा मिलेंगे आगे कोई भी गवर्नमेंट भर्ती आती है उसमें। जैसे अभी बात करें राजस्थान के अंदर एएनएम की, जीएनएम की, ये जो भर्तियाँ चल रही है तो इनके अंदर उन्हीं कैंडिडेट्स को बोनस मार्क्स मिल रहे हैं जो किसी एनजीओ में या फिर गवर्नमेंट हॉस्पिटल या फिर एम्स इनके अंदर कार्य कर चुके हैं। तो ये आपके लिए बोनस मार्क्स की दृष्टि से बहुत फ़ायदेमंद रहता है। तो जिन कैंडिडेट्स की इच्छा हो और जो एलिजिबल हो वो ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। और वीडियो में दी गई जानकारी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतनी ही बात करेंगे, मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नई जानकारी एक नई भर्ती के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।